Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में खंड शिक्षा अधिकारी के लिए कृषि से रिलेटेड कुल सत्तर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। यदि आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन पर जरूर प्रेस कर दें जिससे कि आने वाली सारी नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को आसानी से प्राप्त हो जाए। स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन, कृषि किस प्रकार की मानवीय आर्थिक क्रिया है? आंसर हो जाएगा प्राथमिक। दूसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक नकदी फसल है? ऑप्शन डी रबड़। तीसरा क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन खरीफ की फसल है? ऑप्शन डी इनमें से ये सभी। तो देखिए चावल, मक्का, कपास ये सब खरीफ की फसलें हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इनमें से ये सभी। चौथा क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसकी गणना नकदी फसल के रूप में होती है? ऑप्शन डी इनमें से ये सभी। तो देखिए नकदी फसल के रूप में कपास, जूट, चाय की गणना होती है। आंसर हो जाएगा इनमें से ये सभी, ऑप्शन डी। पांचवा क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन खरीफ की फसल नहीं है? ऑप्शन डी चना, जो कि खरीफ की फसल नहीं है। छठा क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन मुद्रादायिनी फसलों का समूह है? ऑप्शन ए कपास, चाय, आलू एवं जूट। सातवां क्वेश्चन, सर्वप्रथम कृषि प्रदेशों का विश्व वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया था? यह प्रस्तुत किया था डी हिटलिसी ने। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विश्व के कृषि प्रदेशों का सर्वाधिक मान्य सीमांकन है? ऑप्शन ए डी हिटलसी। नवा क्वेश्चन, विश्व के संपूर्ण धरातलीय क्षेत्र का कितना प्रतिशत भाग कृषि योग्य है? ऑप्शन सी ग्यारह प्रतिशत। दसवां क्वेश्चन देखिए, वान ध्यूनेन ने अपना कृषि अवस्थित सिद्धांत किस वर्ष दिया? किस वर्ष दिया? 1826 ईस्वी में। ग्यारहवां क्वेश्चन, वान ध्यूनेन ने अपने कृषि अवस्थित सिद्धांत में केंद्र के चारों ओर कितनी पेटियों की संख्या बताई है? ऑप्शन ए छह। बारहवां क्वेश्चन, वान ध्यूनेन का कृषि अवस्थित सिद्धांत किस पर आधारित है? किस पर आधारित है यह? तुलनात्मक लाभ पर। तेरहवां क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक देश है? विश्व का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक देश है चीन। चौदहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश में गेहूं की प्रति हेक्टेयर उपज सबसे अधिक है? Option A United Kingdom. पंद्रहवां क्वेश्चन, यूक्रेन का मुख्य कृषि उत्पाद है? ऑप्शन बी गेहूं। सोलहवां क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया में गेहूं के फॉर्म संकेतिक हैं? ऑप्शन डी राइट हो जाएगा न्यू साउथ वेल्स। सत्रहवां क्वेश्चन, विश्व में गेहूं का सबसे बड़ा निर्यातक देश है कौन सा है? अर्जेंटीना। अठारहवां क्वेश्चन, संयुक्त राज्य अमेरिका की गेहूं पेटी पाई जाती है?
बड़े मैदानों में। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कनाडा एक वसंतकालीन गेहूं पैदा करने वाला देश है क्योंकि? ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, सेकंड और थर्ड ये दोनों राइट हो जाएंगे। बीसवां क्वेश्चन, गेहूं की कृषि का आदर्श तापमान है? ऑप्शन बी पंद्रह डिग्री सेल्सियस से माइनस बीस डिग्री सेल्सियस तक। अगला क्वेश्चन, नील नदी के डेल्टा क्षेत्र में सर्दी के मौसम में कौन सी फसल उगाई जाती है? कौन सी फसल उगाई जाती है? गेहूं। बाईसवां क्वेश्चन, गेहूं की कृषि निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये किससे संबंधित है? ये संबंधित है स्टेपी से। तेईसवां क्वेश्चन देखिए, गेहूं की खेती निम्न में से किस मृदा से संबंधित है? किस मृदा से संबंधित है? ये संबंधित है चेरनोजम से। चौबीसवां क्वेश्चन देखिए, कथन में क्या बोल रहा है? चीन विश्व का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक देश है। कारण आर में देखिए, विश्व में गेहूं के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल चीन में पाया जाता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए सही है परंतु आर गलत है। पच्चीसवां क्वेश्चन, विश्व में गेहूं के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल किस देश में है? किस देश में है ये? भारत। अगला क्वेश्चन देखिए, वसंतकालीन गेहूं की खेती कहाँ की जाती है? कहाँ की जाती है? रूस और कनाडा में। सत्ताईसवां क्वेश्चन, यूक्रेन और रूस की किस मिट्टी में सबसे अधिक गेहूं उपजता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चेरनोजम मिट्टी में। अट्ठाईसवां क्वेश्चन, उत्तरी गोलार्ध संसार का कितना प्रतिशत गेहूं उपजाता है? ऑप्शन सी, नब्बे प्रतिशत। उनतीसवां क्वेश्चन देखिए, गेहूं का निर्यातक देश नहीं है। Option A Britain. तीसवां क्वेश्चन देखिए, संसार में सिंचाई का सर्वाधिक उपयोग किस फसल की कृषि में होता है? गेहूं। अगला क्वेश्चन, गेहूं गेहूं की खेती के लिए कौन सी जलवायु सबसे उपयुक्त है? ऑप्शन सी, समशीतोष्ण। बत्तीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन सी, यह असत्य हो जाएगा, चीन चावल का एक प्रमुख निर्यातक देश है। तैंतीसवां क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, पहला, दूसरा और तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में चावल के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल किस देश में है? ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, भारत। अगला क्वेश्चन, विश्व में चावल उत्पादक देशों का सही अवरोही क्रम है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, चीन, भारत, इंडोनेशिया, थाईलैंड। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसवें में कथन में क्या बोल रहा है? विश्व में उत्पादित चावल का लगभग पांच प्रतिशत ही अंतरराष्ट्रीय व्यापार के लिए उपलब्ध होता है। कारण आर में विश्व में सामान्यतः चावल की गहन जीवन निर्वाह कृषि की जाती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिए, इटली में चावल की कृषि के लिए कौन सी नदी घाटी प्रसिद्ध है? कौन सी नदी घाटी प्रसिद्ध है? ऑप्शन बी, पो नदी घाटी। अड़तीसवां क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस फसल को जल भराव की आवश्यकता होती है?
ऑप्शन सी चावल। उनतालीसवां क्वेश्चन, चावल की कृषि की जाती है। तो चावल की कृषि की जाती है जलपूरित निम्नवर्ती भागों में। चालीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा देश विश्व में चावल का सबसे अधिक उत्पादन करता है? ऑप्शन बी चीन। अगला क्वेश्चन देखिए, धान की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सबसे अधिक उपयुक्त है? कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त है? उपजाऊ चिकनी मिट्टी। बयालीसवां क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन चावल का निर्यातक देश नहीं है? Option D Sri Lanka. अगला क्वेश्चन देखिए, दून घाटी चावल पैदा करने में सक्षम है क्योंकि? ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, यहाँ उष्ण ग्रीष्म ऋतु तथा सिंचाई के लिए हिम से पिघला हुआ जल उपलब्ध है। चौवालीसवां क्वेश्चन, मक्का उत्पादक देशों का अवरोही क्रम है। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, यूएसए, चीन, ब्राजील, मैक्सिको। अगला क्वेश्चन, विश्व में मक्का की पेटी किस देश में पाई जाती है? किस देश में पाई जाती है? ये पाई जाती है यूएसए में। अगला क्वेश्चन, व्यापारिक पशुपालन एवं मक्का उत्पादन भलीभांति समायोजित है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यूएसए। अगला क्वेश्चन, यूएसए की मक्का पेटी में किसानों को अधिकांश आमदनी प्राप्त होती है। ऑप्शन बी गेहूं एवं मक्का से। अड़तालीसवां क्वेश्चन देखिए, यूएसए की मक्का पेटी की पश्चिमी सीमा निर्धारित होती है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, 50 सेंटीमीटर की औसत वार्षिक वर्षा रेखा अथवा गर्मी के तीन महीनों में 20 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस फसल की कृषि विश्व के विस्तृत फार्मों पर उर्वर मिट्टी में की जाती है जो जानवरों को खिलाने में के काम में आती है? मक्का। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसे मक्का का जन्म स्थान माना जाता है? किसे माना जाता है? मध्य अमेरिका को माना जाता है। अगला क्वेश्चन, अमेरिकी कृषि का हृदय तथा विश्व में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कृषि प्रदेश है? मक्के की पेटी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है? उपयुक्त सभी कथन सत्य हैं। पहला है, गन्ना उष्णकटिबंधीय की फसल है। दूसरा है, क्यूबा के कुल कृषि क्षेत्र के 50% से भी अधिक भाग पर गन्ना की कृषि की जाती है। सी है, हवाई द्वीप में गन्ने की प्रति हेक्टेयर उपज विश्व में सर्वाधिक है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व में गन्ना का उत्पादन करने वाले प्रमुख देशों का उत्पादन के आधार पर सही अवरोही क्रम क्या है? सही अवरोही क्रम क्या है? ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, भारत, ब्राजील, क्यूबा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश में गन्ने की प्रति हेक्टेयर उपज विश्व में सर्वाधिक है? विश्व में सर्वाधिक है हवाई द्वीप। अगला क्वेश्चन देखिए, हवाई द्वीप प्रमुख उत्पादक है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, गन्ना का। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा द्वीप गन्ने की उन्नत खेती करता है?
ऑप्शन बी राइट हो जाएगा हवाई द्वीप। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस फसल का अंतरराष्ट्रीय व्यापार नहीं होता है? ऑप्शन सी गन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस फसल की कृषि मात्र उत्तरी गोलार्ध में ही सीमित है? ऑप्शन बी राइट हो जाएगा चुकंदर। अगला क्वेश्चन, विश्व में चुकंदर के दो सबसे बड़े उत्पादक हैं, कौन से हैं? ऑप्शन डी राइट हो जाएगा यूक्रेन एवं फ्रांस। ये क्वेश्चन uppsc 2010 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत विश्व का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक देश है। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व में सोयाबीन के सर्वाधिक महत्वपूर्ण उत्पादक देश हैं, कौन से हैं दोस्तों? ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्राजील, अर्जेंटीना एवं चीन। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन डी, भारत विश्व का सबसे बड़ा नारियल उत्पादक देश है। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व में नारियल का सबसे अधिक उत्पादन करता है? Option C Indonesia. अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व का सबसे बड़ा चाय उत्पादक देश कौन सा है? चाय उत्पादक देश कौन सा है दोस्तों? भारत। अगला क्वेश्चन, चाय के पौधे उगाने की डेपाक विधि विकसित हुई थी, कहां पर हुई थी? ये हुई थी फिलीपींस में। यह क्वेश्चन uppsc 2010 में पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन, चाय उत्पादक देशों का उत्पादन की दृष्टि से सही अवरोही क्रम है? ऑप्शन डी भारत, चीन, श्रीलंका एवं कीनिया। अगला क्वेश्चन देखिए, चाय के निर्यात में भारत को किस देश से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा है? ऑप्शन बी श्रीलंका। अगला क्वेश्चन, चाय निर्यात के क्षेत्र में विश्व का अग्रणी देश है? विश्व का अग्रणी देश है चीन। अगला क्वेश्चन, विश्व प्रसिद्ध उलंग किस्म की चाय किस देश में पैदा होती है? किस देश में पैदा होती है? यह पैदा होती है ताइवान। अगला क्वेश्चन देखिए, इससे लास्ट क्वेश्चन, यारबा माटे है, यारबा माटे है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पराग्वे में एक चाय सदृश झाड़ी।